नाश्ट पुर्माइट्सरें आपको बहुत अच्छे लगे होगे अब तक आपने मैं एक्स्पेक्ट कर रहा हुँ कि जिसने रेंद्रा भस्तिवर बनाई होगी जिसने मेरे लेक्टर को बहुत अच्छे से फॉलोग किया आपको उसके लिए यह क्वेशन को बहुत नहीं होगे तो चलो क्वेशन अब में इनके सॉलुशन बता देता हुए क्वेशन फॉस्ट इस दाट रेशियो ऑफ और दिमाग भी लगाना था एक्चुलिए आपको अगर जिसका क्यों होगा तो मुझे लगता हो स्पर्फियो ती करके सॉल किया हो रहा है तो एस्ट्री प्योफ तरी था था वह फड़ा अग्लिस निस कंटेंस सेन नुमर ऑफ पी अटम थे लो सीए ठ्री कोशियोन नुमर ट्वुटे सिक्स सी एफ यह थी पी ओफ फ़ॉर ट्वाइस इसमें फॉस्फोर्स की एटम कितने है तुऊ है और ऑटसीज़न की एटम कितने है एट एट एटम ओके अब क्या बछा धिने एट्टिपी यह स्थी पी युव थिल्यू तरी पी त इस दो फोस्फोरस एटम कितना कंटेंड करेगा 6 oxygen atom क्योंकि क्या बोला है दोनों में फोस्फोरस का एटम सेम है अगर इसमें दो है तो इसमें भी आपको दो मान के चलना पड़ेगा तो अगर एक में तीन है तो दो में कितने होगे इच्छा है तो रेश्यो कितना हो जाएग अगर इसमें दो है तो इसमें भी दो होंगे और एक फोस्फोरस के लिए तो दो फोस्फोरस के लिए 6 होंगे तो आपको असान कोश्यों है मेरे साथ से तो ठीक है क्या होता है तो क्म्प्लीट जनका मिन्स ? अब यहां पोट फोस्फोरस घो जने से लिए तो चौह है और इसका मतलब है कि बीए ओचट्वाइस में आपके पास कितने है तो ओच माईनस है तो तो उच माईनस अब तो अब जूएक किस्में आब यहां पर तो इस था जो थोड़ा बहुत अच्छे से पढ़ा होगा है S3PO4, S3PO2 और S3PO4, इसमें H+, कितने हो जाप दे तीन, इसमें H+, होता है दो, ठीक है, यह हो सकता, आपको मैं बोनस मार्च दूँगा, अगर जिसमें ये बच्चा ये क्योशन जाप दिया, कि ये कैसे होगा, ठीक है, क्योंकि आ हमारे बच्चा फॉंडेशन पढ़े होगे उनको यह पता होगा कि इसमें एक होता है नहीं हो तो फिलाल के लिए याद रखना आप केमिकल बॉर्णिंग में पढ़ोगे ठीक है तो थोड़ा यह एडवांस लगाना का कुश्चन था यह एडवांस लगाना का कुश्चन था क चार है तो 3 देगा 2 है तो 1 देगा 3 है तो 2 देगा ठीक है फिलाल के लिए याद रखें अब पहला कुश्चन किया बोला 1.5 1.5 मोल है तो 1.5 इंटू 3 मतलब कितना होगा 3 तो यहां पे 3 और यहां पे 2 तो पैना ही ऑप्शन गलत हो गया आपको कम्प्रीट नुटलाइजिशन के लिए 2H प्लस चाहिए तो बागी तीनों आप्शन में 2H प्लस है इसमें नहीं क्योंकि यह तीन देराइस का मतलब यह क्या नुटीट की बात करो मैं चलो जाएगा ऑप्शन भी और कोशन नुबर 27 का जो हो जाएगा मेरे साथ से और जिए जिसका टो टूटल वेट उसने 100 ग्राम है कितना है 100% है इसको मतलब भाया उससे टोटल गयास का सॉलिशन मतलब जो गयास मिक्षर को वेट है 100 गया अगर माल लो इसका जो वेट है 44% है कितना है 44% 44% डिवाइड़ बाए 44 प्लस बचा कोचा अब सियो टू 44 होता है इतना हो 56 यह इसको डिवाइड कर दो इसके अटमिक मास से ओवर ओर मतलब क्या रहेगा N1 प्लस N2 किसके बराबर रहेगा N मिक्षर के मिक्षर के मोल्स इन से जादा बड़े हो नहीं सकते तो मैंने वही क्या 44 बाए 44 प्लस 56 बाए 2 2 is nothing but 100 by अब यहां पर M मानना पड़े क्या आपको मिक्षर का मोलन मास आपको नहीं बड़ा तो एक basic logic से मैंने इसको solve किया हो कुछ नहीं है तो यहां से जब आप इसको solve करोगे तो you will get your M यह मिले solve set M आता है 3.45 तो vapor density जो आएगा 3.45 divided by 2 तो that's nothing but 1.72 1.72 तो यह आपको जो option हो जाता है यह हो जाता है B क्या हो जाता है B 28 का B चलो 29 नमर हम देखते हैं 29 नमर क्या बोला है क्या हो जाता है on heating HgNO3 the residue left बहुत आसान तुश्य नहीं है इस टाइक को क्लास्रूम में करा है HgNO3 को heat करने पर आपको क्या मिलता है Hg इसका बेट उसने कितना दिया 1.7 ग्रम कितना दिया 1.7 इसको डिवाइट सागो मॉलर मास है तो 170 तो 0.1 हो गया तो यह 0.1 है तो यह भी कितना 0.1 मोल होगा इसका मतलब बढ़ गट इस दो वेट आजी वेट अजी वेट आजी होगा उसके बाद 30 नमबर यह मैं आपको प्लस पूर मास गुंदा that is out of syllabus question है थोड़ा यह आपको अभी मैंने नहीं बताये normality बगर एक question यह हम रहे डॉक्स टू में discussion करेंगे ठीक है चलो question number 31 don't worry आपको प्लस पूर आप अपने में add कर सकते हो 34 marks ठीक है ratio of 1 is to 4 by weight the ratio of the number of molecule ठीक है असान है number of molecule of O2 उसने ratio पूछा है number of molecule of N2 क्या मैं इसको लिख सकता हूं क्या मैं इसको लिख सकता हूं है mass upon molar mass divided by mass upon molar mass इसका molar mass उपर चला है reverse में चला जाएगा आप समझ चुक्योंगे weight of O2 divided by weight of N2 into 28 by 32 that's the weight of O2 in case ratio में दिया 1 is to 4 to 28 by 32 that's 7 to 7 is to 32 this is your answer yeah option CA question number 32 क्या अगर मैं बात करता हूं अब क्या बोलना मिल्रन रूटलाइब इस न अक्साइड टैनिंग 39.95 परसें कोई titanium oxide है आपको नहीं पता है इस आइसो मोर्फोस मत्ब इस आइसो मोर्फोस मत्ब क्या होगा यह टी आइए यह टूटू अब क्या पोल लाए आप बोल यह रहा है कि अगर आपको पजह आपको अगर अगर आपको पजह आपको आपको यहां से भी लागा सकते है क्या इस अगर मैं अब मलिक्लर वेट आफ टी आइए वरटू के बाद करो तो यह कितना होगा? इसमें टाइडिनम का अटमिक में इसम आणा है तो मलिक्लार वेट टी आइए वरटू कितना होगा? अब सुण होगा? एक्स प्लस थर्टीटू ग्राम टी आइए वरटू 32 ग्राम oxygen contain कर रहा है, मानते इस बात को, 32 ग्राम oxygen contain कर रहा है, चीक है, तो 1 ग्राम T.I.O2 कितना contain करेगा, 32 ग्राम एक्स प्लस 32, अब क्योंकि उसने percentage दीया हुआ, T.I.O2 का इसमें कितना है, 39.9%, इसका मतर टोटल दीया है, उसने कितना माला हुआ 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 ग्राम Buragh Hope 32, एक्स प्लस 32, इन्टु 100 और इतना ही oxygen कंटेन कर रहा है, के का परसेंट oxygen कंटेन कर है, 39.95 पहले मेंनी निकाले 100 ग्राम वह सबतक मेरे 100 ग्राम का टूटल टीया योटू का वेट कितना होगा, तो इतना होगा, उसने oxygen का वेट 39%, तो मैंना बस इसको क्या कर तो अप्सिजन का वेट तो वहां है तो हन्द ग्राम को लिया क्योंकि यहां पर संटेज दिया इसका मतब जो ओक्सिजन का बेट 39.9 आ रहा होगा वो अपस अब आता है 100 ग्राम टियोट पी लिए ही आया होगा तो 100 ग्राम कितना ओक्षिजन कर रहा है इतना ओक्षिजन और यह वैल्यू किसके बराबर है 39.95 तो दिया हुआ है तो यहां से जब आप कल्कुलेट करोगे तो X के वैल्यू आएगे 48.10 किसने की बराबर आएगे 48.10 तो तो दैट इस नहीं बट ऑप्षिंस थ्री ऑप्षिंस थ्री कुर्शन अंबर 30 कुर्शन अंबर 33 13.4 जा इस वैल्ग हाइटेटर रहां यहां निया जाएगा वाटर मोल सो भाटर ऐसे पहले वाटर को तो इसका मॉल्स उड़ाइगा मोल्स वाटर के आप इतना है और टोटल वेट उसे संपल का कितना लिए 13.4 13.4 में से 6.3 सब्सक्राइक करूंगा तो स्रिफ आपको आपको नेट वेट मिलेगा कि नहीं मिलेगा तो यह वेट कितना आपता है यह वेट आपका 7.1 ग्राम 7.1 ग्राम थीक है 7.1 ग्राम आता है तो इसके मोल्स आहेंगे मोल्स of Na2SO4 कितना हो जाएगा मोल्स आपको जाएगा ? तो नेट आपको दिवाइद वाइबाइद वाइव नवाट टो तो यह वाह जाएगा ? यह वाह जाएगा ? तो आपको बेट दिया हुए दोनों का 50-50 इसकेस के अटमिक बेट से क्या करें दिवाइड करी तो दास नतिंग बट 5 तो दास नतिंग बट 2.5 और दोनों 2.5 से डिवाइड करों तो सिप्ले से में केतना है एक स्टू वाइड चांसर क्या जाएगा आपको ऑप्शन भी ठीक है चलो कुशन नमबर 35 और भी आसान है क्या बोलना है पूर पर्सेंट आपको सफर दिया किसी कंपॉर में मिनिमम मॉल इकवाइड बताना है तो मिनिमम मॉलेकुरर बीट के लिए कंव से कम एक सब्स्क्राइड तो 32 divided by M into 100 और इतना परसेंटेज किसके बराबर दिया 4 के दिया बराबर दिया तो M के वेलिया हाँ से कितनी आएगी 800 आएगी तो आपको बहुत आसाना से कुछन है ठीक है कुछिशन नमर 36 कुछिशन नमर 36 या भोला है यह हाइड्रेट ऑफ एने टू-सो-3 व Hadi has water 50 पर्सना भाईcards फिर सगेजITT कुछंप ने-टू-सो-3 आपको वेट दिया वाए ड़िया वह एक वोम भी उसका फ़र्मौला का भी यह होता है रेशयो चलो कि आसान पयोस्षाब probability यह Si fan चलो ठीक है और ठीक है कोश्चन नमर्ट इडिस क्या बोला कोश्चन नमर्ट इडिस से बोला एने टो एसो थ्री और क्या बोला उसने है हाईड़र वाटर बाइन मास इडिस दर्म पक फॉर्मला ही कुछ है कि अभाई किस रिश्यो में होंगे तो एक मेरा क्या है 50 डिवाइड़ वाइड़ यह कितना होगा मेरे सब्सक्राइब बेटाता है यह आएगा 126 रहे यह आएगा 126 दूसरा एगा 50 बाई 89 तो यह जो ए यह जाती है यह जाती है 1-2 7 की एप्रोंस्मेंट की तो ओप्षण आपके क्या होगा एड़ तो 3.7-1 क्या होगा 7-2 option 3 option is the correct answer ठीक है question number 37 की बात करूं मैं question number 37 क्या बला how many mores of यह आई थि मैंने classic question डाल दाव फिर से यह आख कर चुके हो मेरे साफे 38 number 38 option 4 होगा यह आपने प 38 number 38 number का answer क्या होगा 4 होगा 36 हो चुता था 37 37 यह हमारा sorry by mistake sorry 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 38 number का answer कितना होगा 36 एपर 38 बाता था जो कि answer 4 होगा 37 38 अगर फिर भी नहीं आता तो परसनली पूछ लिजेगा बट मुझे लगता है आज एक पहले class पहले lecture का ही question है ठीक है 37 क्या क्या कुछा 10 gram mixture of NaSCO3 and Na2CO3 has 1. 1.60 gram of NaSCO3 it is heated at 400 calories what is the weight of residue बहुत आसान कुछ है मेरे पॉडिको क्या होगा बैया मिक्षर आपके पास NaSCO3 plus Na2CO3 जिसमें इसका total 10 gram mixture है 10 gram mixture है आपको याद है कि स्टैटल कोशन मेंने आपको यह बात बताती है कि जब भी आप heating करते हो तो carbonate का heating को कोई effect नहीं होता है याद है group 1 के carbonate कोई भी heating का effect नहीं शो करते है मजब यह no effect no effect लेकिन अगा आप इसी को हीट करते हो तो यह क्या देगा Na2CO3 dot plus H2O plus CO2 यह देगा यह twice multiply कर दीज़ें ठीक है इसको twice CO3 twice multiply कर दीज़ें ठीक है नाव Na2CO3 को तो कुछ होगा ने तो अगेन यहां पर आपके पास कितना था 1.68 था 10 gram में से 1.68 gram आपके पास कितना था हाँ 1.68 gram का तो 10 gram में से 1.68 gram Na2 बस इतना ही पाट Na2 मिक्षर दर यह करेगा बागी का रेस्ट Na2CO3 कितना बचेगा Na2CO3 पे तो कोई effect ने पढ़ेगा तो 8.32 कुछ बचेगा आपका पास 10-1 मिक्षर तो 8.32 यह बचा बढ़ेगा इस पे कोई effect नहीं होगा यह ऐसे इस बचा रहेगा ठीक है तो यही अब यही को क्या होता तो यही को क्या होता यही तो residue आपका यही क्या होगा residue तो one point इसको क्या कर बस्त्राइचो मेंटर से निकाल जो आएगा वेट उसको इससे आड़ेगा तो तो फिर वह आपको सौल करें बदा देता हूं चीक है फिर से नहीं समझा रहों इसका मतलब इसका मतलब इसको हीट कर रहे तो यह जो मिलेगा वह इसमें एड करना पड़ेगा आपको यहां पे जो मोल है यहां पे कितने मोल जाएंगे यह 1.68 का अपको यह जो डिवाइट करोगे 84 से तो तो आसे नाथ भडिनचे कर बार जो को से नाथनी बाट 0.02 इसके मोल किपना हो जाएंगे जिसका निकालना है जिसका निकालना इंट न नना इंट्चने 00.02 तो यहां काख़ो 1.06 एमकर 9.38 आपका आशर बगाब बरत विश्टीद दो दो ऑच्छा कोईस्ट दूर थिक है क्षोन नुमरे 7 वद अबर 38 हो गया थिक है तो पेट 939 और गोज्ण 9 3 तो 9.8 ऑप्शन 9 39 मेरा क्या है क्या बोला है 1 x 10 x 22 molecule of Cu SO4.5 H2 का मुल कितना होता है ठीक है अगर है बात करो molecular weight of Cu SO4.5H2 कितना होगा molecular weight of Cu SO4.5H2 का जो molecular weight होता है 249 gram होता है 249 gram मतलब molecular weight कहने का मतलब है कि इसका मतलब यह होगा कि one weight of one mole weight of one mole of Cu SO4.5H2 का weight कितना आ रहा है 249 gram इसका मतलब 6 x 10 x 23 molecule molecule और Cu SO4.5H2 का weight आ रहा है 249 gram तो one molecule का कितना है एगा 249 by NA मतलब 6 x 10 x 23 तो 10 x 22 molecule का कितना होगा 249 by 6 x 10 x 23 x 10 x 22 तो that's nothing but 10 तो 249 by 60 249 by 60 यह आपके approximately कितना जाता है 4.15 gram 4.15 gram that will be your answer and this will be option number 1 approximately चलो ठीक है question number 40 question number 40 हम देखते हैं दरीके से how many moles of O2 will be liberated by one mole of CrO5 for the following answer बहुत असान question है CrO5 plus उसको हम hit करते हैं H2SO4 के साथ यह मेरा देगा कितना Cr2 Cr2SO4 Thrice plus Cr2SO4 Thrice plus H2O plus O2 तो पहली बात तो यह reaction बैलेंस नहीं है ठीक है? तो आको देखने से समच में आगे यह reaction को क्या करना पड़ेगा? बैलेंस करना पड़ेगा यहाँ पे 2, यहाँ पे 3, यहाँ पे 1, यहाँ पे 6 और यहाँ पे 11 तो सिंपल सा बात है उसने क्या बज़ेगा? एक मोल CrO5 पितना देगा? 11 by 2 देगा? कितना देगा? 11 by 2 उतर ऐसा देगा? 5.5 None of these None of these option मतला option D हो दाएगा 40 कहीं है, 41 हम देखता है, 41 क्या आपका 41 है, consider the ionization of S2SO4 as poros S2SO4 will furnish Total number of files furnished by 100 ml, कुछ नहीं है Molritory उसने दीवे 0.1 है, ठीक है? Volume दिया हुआ है 0.1 liter तो moles कितने हो जाएंगे? Moles मेरे हो जाएंगे? Sorry, molritory का फामुला क्या आता है? N by V तो moles कितने होगा? M into V पराबर किता हो, 0.1 into 0.1 तो दाएंगे 0.01 यह मेरे moles होगा, number of moles होगा, ठीक है? अब क्या बोलगा? S2SO4 अगर जो furnish करेगा, वो कैसे तूटेगा? यह तूटेगा, twice of H plus और S4, 2 minus तो अगर यह 0.01 है, तो यह भी किता होगा 0.01 into 2 और 0.01 तो total ion कितने आपके पास होगा? total moles of iron total number of moles आपके पास होगा total number of moles of iron iron के total moles आपके पास कितने होगा? 0.03 तो molecule कितने हो जाएंगे? number of ions जो हो जाएंगे? 0.03 into 6 into 10 raise to 23 तो यह जाएंगा 0.18 10 raise to 23 ions हो जाएंगे अरे कुछ नहीं किया मैंने H2SO4 को डिसोसेट किया total आपके पास moles डिसोसेट होगा तो H plus के total moles 0.02 S4 2 minus के total moles 0.01 तो total number of moles ions के total number of moles कितने हो 0.03 उसके हैंगे से multiply कितने हो number of ions, ठीक है? 41 होगा है हमारा इसके बाद बात कर अब दे 42 I think repeated question है किसका option C होगा 43 का answer कितना होगा 43 में जिसका number of moles सबसे ज़्यादा होगा 42 का तो मैं answer C देता हूं 43 का डारेक्ट में करना हो इसको solve दने के जड़त नहीं है 43 का A होगा आप चेक कर लेना 44 ठीक है बहुत आसान कुश्य नहीं कर देता और कभी तो भी नहीं देता आपको यहां reaction दिया होगा नहीं उसने एक चलाकी क्या किया उसने product दे दिया product दे दिया तो मतब क्या अब यह किसका बोला BA3PO4 twice BA3PO4 twice plus NACL यह reaction बहेगा यह I think मैंने आपको classroom में भी करवा आसा question ठीक है अब यह action balance है तो balance कर दो Thrice यहां पे हो जाएगा Twice यहां पे हो जाएगा यहां पे 6 हो जाएगा अब यह साइब balance है ठीक है यह 0.5 है यह कितना 0.54 यह 0.2 है 0.5 divided by 0.3 sorry 0.5 divided by 3 0.16 आता है 0.2 divided by 0.1 तो अब यह समझे limiting region को नभाईए होगा तो यह product decide करेगा 1 by 2 into 0.2 that's nothing but 0.1 1 mole बनेगा maximum कितना बन सकता D 0.1 1 बना सकता है ठीक है कुछ दिकत नहीं है 45 45 को और ग्रास आने 45 आनसर क्या आगा 1 mole मतब क्या 1 mole 1 kg solvent में 1000 gram solvent बोला वह उसने option A सरी है मेरा ठीक है question number 46 W by W कितना 30 divided by 36.5 जब आप इसको डिवाइट को दोगे you will get your answer as a 9 कितना एगा पांसर 9 ठीक है question number 47 question 47 के बाद a solution contains 75 mg NACL per ml 1 ml में 75 ml चलो 1 ml में कितना वेट है 75 ml 75 mg क्या बोला है to what extent must it be diluted to give a solution of concentration 15 mg NACL per ml मतलब मैं कितना कितना डाल हूँ था कि 1 ml में मेरा 15 mg contain हो जाए आप एक देख रहो कि पहले सब एक ml में 75 mg NACL थे मैंने पानी इतना डाल दिया कि आप 1 ml में सिर्फ 15 ml मतलब अल्मस्ट वेट कितने ताइम घट चुका है 15 ताइम आपको पता होगा कि तो या सब्सक्रिण, पाना Maarity होता है Muslim moles variables तो वेट में सिर्फ 10 में घट चुका तो volume कितने ताइम बड़ा होगा वूले 5 टैम अब से बात है Volume कितना ताइम बड़ा होगा 5 टैम मेरे क्या होगा वाल्यूम बढ़ा होता है कि तो फाइंट फाइंट घट चुका है समझ में बाद तो जिसी यार आंसर विल भी फाइफ इसका आंसर क्या होगा फाइफ तो इसमें बहुत आता को दिमागान जरूत नहीं थी बेसिक कुशन था बोल के रहें तू पर संट ग्राम और नाइटी आपको 92 परसंट वेट वेटन जरूट अंडरेट में मिले तो अंडेट में से मैंने डीट ग्राम को क्या मिलेगा वाटो यह अंसर होगा गाना है एक कर्ना अंडरेट आमने को समझा समझ दो उससे कर आफना नाइंट फाइचे क्स आपको डब्ल्लू इसका इननी टु ग्र यह था, ठीक है, 49 नमबर देखों क्या हम बोलना है? 49 नमबर क्या हम बोलना है? अब परसंटेक 6.1 ग्राम एंटासिट टेबलेट, एंटासिट मतब बाइकार्बनेट, एज सी यो थ्री माइनस, टेबलेट कंटेनिंग बाइकार्बनेट आयन, ठीक है, एक ट्वन्ती परसंटेक है, इतना होता परसंटेज है, वोल्यम सी ओतो इनवर्ड, एक वन एक बैके बाइन, तो यहां पे बात है, थेल्यम बाइन, यहां बात है, जनररली ट्वट प्रफ देटा, बट्वट के लिए याद रिके, यह 24.4 वोल्यम होता, अगर आपने 22.4 करके भी है तो that's not a issue आप ऐसे भी कर सकते हो जनरली देता है अगर आपको 25 देटी 180 म और 273 Kelvin रहता है तो temperature हम क्या है तो volume of the gas कितना होता है 22.4 लेकिन 180 म और 25 देटी तो 24.4 हम लेते हैं याद रखना है इंची को ठीक है वो 10 times volume होता है एक्स लिटर तो आपको बताना approximate value of x लिए उसने कोई anti-acid लिया जो CO2 प्रोडूस कर रहा है क्या प्रोडूस कर रहा है CO2 बट यह 10 times produce कर रहा है कितना time produce कर रहा है 10 times तो यही x की value बतानी की x कितनी है रिप्चलो को नहीं करनी है भाइय वेट उसने कितना दिया वा 6.1 ग्रान दिया वा 6.1 और SCO3 माइनस का आपको जो होगा यह हो जाएगा 61 और यह भी कितना present है यह इसका 20% present है 20% ही यह क्या है present है तो यह जो इसके मोल्स आएंगे total इसके मोल्स आएंगे 0.0208 इंटू 22.41 के आप कर सकते हो तो यह approximately आती है value यह आती है 0.47 तो यहाँ पे x की value कितनी है यह 10 इंटू 0.47 तो that's nothing but 4.7 तो approximately 5 value use कर सकते है यह 4.7 बिना तो भी कोई शो नहीं है समझ्वाइबा सबको ठीक है चलो 50 number क्या बोलना तो यह समझ्वाइब 10 ताइस बढ़ना मता है यह नहीं आपको निकाला था कि इसके मोल्स के प्लाइब वही मोल्स का 10 सबढ़ने प्लाइकर सब्सक्राइब फाइनल गौल जो ठीक है वन इतना मोल्स लिया लेकिन उसका 20 परसंट इक बाइक करता है और वो जब इत्रियक करता है तो दस जो भी एक मोल होगा उसका 10 ताइंग मोल नॉर्माल एंटाइसिर बन सीयो तो प्रोडूस करता है तो यहीं आपको पहले एक मोल से निकाल लिए एक मोल से जो मुझे निक इस प्रोडूस का इंदर इस बाइस बॉल्डा है कि दा वॉल्म आपको इवार्ट इवार्ट इस इंदा स्वाज मुझे प्रोडूस करता है तो जो भी है उसको 10 सम्क्टिप्लाइं कर देना तो यहां सर्ण वी और आंसर इस इस और 4.7 यह 5 कर सकते हूं 15 नमबर क्युशन last time दिख्टे है है the specific gravity of salt चला इतना दियाब if Vml of water is added to one liter of the solution to make it's density 1.02 what is the what is the to make it density 1.02 what is the Vml of water Vml in the approximate कि है जह पो根ार और आप आप प मैं नो ? अ काई ऑल दूश कि आपट vap aproximat कि आप भी प्रcience wherever बाम skill कि आप अपट आप आप कर आप इसकती अबादी के एंग्साइब कर शुछ दूए इसलिए में अ मुंदो यूपुर पादी धिक वी स्च लिखंग्साइब है की. जसमानसे चेका दो. वेशा हम आसा झालवाव के लिए ने दले पांसे आदे. झाल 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 आपको पिच्ट को समय मारा आपको इसमें अंसर गलत गया है ठीक है मेरा आपको कुछ भर आ रहा था देखो मैंने जो समझा इस कोशिए में ठीक है मांदो इसके specific gravity को दिया है मताब रो इसने दिया हुँँ 1.025 इता दिया 1.025 ठीक है अगर मांदो इसमें क्या कर गया VML वाटर एड किया हुआ है VML of water is added to 1 litre of this solution VML of water is added to 1 litre of this solution ठीक है 1 litre इसका ओरड़ी solution दिया हुआ 1000 ml तो मताब new volume तो fix कितना बदा होगा कि V add किया है 1000 ml में this is your new volume 1000 ml था उसके पास अलड़ी इसका specific gravity इतना दिया है बोल रहा है to make its density 1.02 gram per ml what is the V अच्छा फिर क्या बोल रहा है 1.02 बनाने के लिए कितना V मुझे add करना पड़ेगा तो अबस बात है दो बाते तो fix है यहां पर कि यहां पर mass को constant रहेगा जो भी सर्फ्टांस रहेगा उसका mass क्या रहेगा constant तो mass constant होने के लिए मतल़ D1 V1 बराबर क्या सर्था है D2 V2 mass constant है ठीक है 1.02 बनाने के लिए आपको V plus 1000 add करना है और initially आपके पास कितना था initially आपके पास था मेरे पास 1.025 into 1000 ठीक है तो यहां से जो V की value आती है approximately यह जो आती है V की approximately value आती है मेरे subscribe इसमें जेकर अगर आपको please check it out कि आपका 4.9 ml आ रहा है यह approximately 5 ml आ रहा है तो इसमें सही है इसमें साही बलग दिया हो ठीक है चलो समझ मैं कैने मदल एक density का चलो एक density दिया होता एक solution के जिसका उसने total 1000 ml यह कितना दिया है 1000 ml उसने क्या बोला मैंने V ml add करने पे मेरे density कितना हो जा रहा है 1.02 हो जा रहा है तो यह V कितना होगा था कि मेरे 1.02 इसका मदला भाया density volume change का रवट मास तो solution का सेम है ना वो पहले पी उतना था बार पे उतना था sorry D2 V2 ठीक है तो D1 V1 is equal to D2 V2 तो यहां सा बीड़ो को करने है तो यहां तक आप अच्छी समझ में आयो गएंगे और को इश्यो नहीं होगा प्रिर भी दुटा था प्रिस ना प्रश्ण बार दार में आप प्र्स नहीं प्रस्ण ट्यू